दोस्तों स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए प्रोडिक्शन वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Hobart Hurricane and Melbourne Renegades के बीच में जो बीबीएल का मैच नंबर 26 खेला जाएगा उसका dream 11 prediction के बारे में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को pitch report दिखाऊंगा एंड उसी के साथ साथ दोनों टीमों में जो टोटल बाईस खिलाड़ी है, बाईस खिलाड़ी का रिसेंट फॉर्म किस तरीके से चल रहा है, कौन सा प्लेयर्स इस मैच में अच्छा कर सकता है एंड फाइनली कौन सा ऐसा इलेवन प्लेयर्स है जो ड्रीम टीम पर आ सकता है एंड ग्रैंड लीग विन कराने में आप लोगों को हेल्प कर सकता है, वो मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो को बिल्कुल एंड तक जरूर देखना। एंड हाँ देखो, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ना, तब बहुत सारे लोग डब्ल्यू सदरलैंड को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है एंड क्रिस जॉर्डन का भी कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का सिलेक्शन हाई है। तो क्या ये प्लेयर्स इस मैच में आप लोगों के लिए बेस्ट सी एंड वीसी का ऑप्शन होगा या फिर आपके पास और भी अच्छा यूनिक ऑप्शन है जो इस मैच में बेस्ट परफॉर्मेंस करने वाला है एंड आप लोगों के लिए कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन होगा, वो मैं आगे आप लोगों को बताने वाला हूँ। सबसे पहले pitch report दिखाऊंगा, उसके बाद प्लेयर्स का परफॉर्मेंस देखेंगे, हेड टू हेड में कौन सा प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करता है वो भी हम लोग देखने वाले हैं। सो चलिए सबसे पहले pitch report देख लेते हैं। सो देखो दोस्तों, ये मैच खेला जाएगा डॉकलैंड मेलबर्न पर। सबसे पहले बीबीएल की स्टैट की बात करें अगर इस ग्राउंड की, सो टोटल 62 मैचेस यहाँ पर अभी तक खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम ने 28 मैचेस को विन किया है एंड चेजिंग करने वाली टीमों ने 34 मैचेस को विन किया है। सो जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा इस मैच में, टॉस जीत के पहले बॉलिंग करने का फैसला करने वाला है, क्योंकि चेजिंग करना ज़्यादा ईजी रहता है इस ग्राउंड पर। अभी मैं रिसेंट मैचेस का परफॉर्मेंस भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ इस ग्राउंड का, सो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। एवरेज फास्ट इनिंग्स स्कोर 160 का है, जो कि डिसेंट है, उतना ज़्यादा हाई भी नहीं है एंड ज़्यादा लो भी नहीं है। हाईएस्ट टोटल 222 का है एंड लोएस्ट टोटल है 57 का। स्कोरिंग पैटर्न भी अगर आप लोग देखेंगे तो देखो 150 से बिलो 26 टाइम स्कोर हुआ है, 150 से लेकर 169 के बीच में 23 टाइम एंड 170 से लेकर 189 के बीच में 16 टाइम स्कोर हुआ है एंड 190 के अबव सिर्फ 7 टाइम स्कोर हो चुका है। सो इस बात का ध्यान रखना, इस मैच में भी आप लोगों को 160 से लेकर 180 के बीच में रन होता हुआ दिखेगा, इससे ज़्यादा रन मुझे नहीं लगता स्कोर हो पाएगा, क्योंकि दोनों ही टीमों का जो बैटिंग है उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है रिसेंट मैचों में। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। अभी इस ग्राउंड पर जो रिसेंट मैचेस खेला गया है उसका रिकॉर्ड देख लेते हैं, इसके अकॉर्डिंग हम लोग बॉलर्स को सिलेक्ट करने वाले हैं। लास्ट मैच यहाँ पर खेला गया था 29 दिसंबर Adelaide Striker and Melbourne Renegades के बीच में। उस मैच में भी देख लो एडिलेड स्ट्राइकर ने बैटिंग फर्स्ट किया था, 177 रन स्कोर कर पाया था एंड मेलबर्न रेनेगेड्स उस टोटल को चेस कर लिया था। उस मैच में पेसर्स को 8 विकेट एंड स्पिनर को मिला था 3 विकेट, सो उस मैच में टोटल चेस हो गया था। ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को एक और मैच खेला गया था Melbourne Renegades and Brisbane Heat के बीच में। उस मैच में भी मेलबर्न रेनेगेड्स ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए वन रन स्कोर किया था एंड ब्रिस्बेन हीट उस टोटल को आसानी से चेस कर लिया था। उस मैच में पेसर्स को 6 विकेट एंड स्पिनर को सिर्फ 4 विकेट मिला था। ब्रिस्बेन हीट वो मैच 6 रनों से 6 विकेट से विन कर गया था। एंड उससे पहले एक और मैच ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी जो कि पिछले सीजन का मैच है, Melbourne Renegades and Brisbane Heat के बीच में ही मैच खेला गया था, बिल्कुल उसी टाइप से स्कोर हुआ था। इस मैच में भी देख लो मेलबर्न रेनेगेड्स ने बैटिंग फर्स्ट किया था एंड अगेन वन रन स्कोर किया था फाइव विकेट के नुकसान पर। एंड ब्रिस्बेन हीट उस टोटल को चेस कर लेता है आसानी से। एंड सेवन विकेट से ब्रिस्बेन हीट वो मैच भी विन कर जाता है। उस मैच में पेसर्स को एट विकेट मिला है एंड स्पिनर को एक भी विकेट नहीं मिला था। सो इस मैच में बॉलर्स के लिए हेल्प रहता है। आप ये मान सकते हो कि ये एक बैलेंस पिच है, बॉलर्स के लिए ज़्यादा हेल्प रहता है। जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा, टॉस जीत के पहले बॉलिंग करने का फैसला ही करने वाला है। लास्ट थ्री मैचों में ट्वेंटी विकेट पेसर्स को मिला है एंड सेवन विकेट मिला है सिर्फ स्पिनर को। सो इस बात का ध्यान रखना, इसके अकॉर्डिंग हमें बॉलर्स को सिलेक्ट करना होगा। अभी दोनों टीमों का पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देख लो इस मैच का। ये होने वाला है होबार्ट हेरिकेन्स का प्लेइंग इलेवन एंड ये होने वाला है मेलबर्न रेनेगेड्स का प्लेइंग इलेवन। सबसे पहले होबार्ट हेरिकेन्स की अगर बात करें, मैथ्यू वेड के साथ सी जुएल ओपनिंग करने आएगा, नंबर थ्री एम राइट, उसके बाद B McDermott, Corey Anderson, Tim David, N Chaudhary, Chris Jordan, P Topley, Nathan Ellis and Riley Meredith. ये होने वाला है होबार्ट हैरिकेन का संभावित इलेवन। मेलबर्न रेनेगेड्स की अगर बात करें, जे कॉक्स के साथ क्विंटन डिकॉक ओपनिंग करने आएगा, नंबर थ्री जे फ्रेशर, उसके बाद Shaun Marsh, J Wall, M Harvey, W Sutherland, T Rogers, Adam Zampa, Kane Richardson and Peter Siddle. ये होने वाला है मेलबर्न रेनेगेड्स का प्लेइंग इलेवन। इसके अकॉर्डिंग ही हम अभी टीम क्रिएट करने वाले हैं। अभी सबसे पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज देख लो, हेड टू हेड में कौन कौन सा प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करता है। सबसे पहले देख लेते हैं होबार्ट हेरिकेन्स के कौन सा प्लेयर्स मेलबर्न रेनेगेड्स के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्मेंस करता है, मतलब हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस करता है। मैथ्यू वेड का देख लो, नाइन मैचेस खेल चुका है, three hundred plus run and thirty four का बैटिंग एवरेज है जो कि अच्छा है। क्रिस जॉर्डन की अगर बात करें, सिक्स मैच खेला है एंड एट विकेट लिया है मेलबर्न रेनेगेड्स के अगेंस्ट। नेथन इल्स का भी परफॉर्मेंस डिसेंट है, एट मैचों में एट विकेट। बेन मैकडर्मोट की अगर बात करें तो देख लो इलेवन मैचों में five hundred seventy four run and eighty two का बैटिंग एवरेज है मेलबर्न रेनेगेड्स के अगेंस्ट। सो ये प्लेयर्स आप लोगों के लिए मास्ट पिक ऑप्शन होने वाला है इस मैच में, इस बात का आप लोग ध्यान रखना है, ये फोर प्लेयर्स। उसके बाद अगर बात करें मेलबर्न रेनेगेड्स के प्लेयर्स की, कौन सा प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करता है होबार्ट हेरिकेन्स के अगेंस्ट। एरन फिंच की अगर बात करें, ट्वेल्व मैचेस खेला है, three hundred eighty five run and thirty two का एवरेज है, बट ये मैच शायद नहीं खेलेगा, सो उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। उसके बाद शॉन मार्श की अगर बात करें, seven match two hundred forty four run and thirty four का एवरेज है, इसका परफॉर्मेंस अच्छा है, two hundred seventy nine run and thirty one का एवरेज है। एडम जैम्पा की अगर बात करें, टेन मैचों में टेन विकेट लिया है। केन रिचर्डसन का देख लो, एट मैचों में इलेवन विकेट है होबार्ट हेरिकेन्स के अगेंस्ट। सो केन रिचर्डसन भी इस मैच में इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए। सो चलिए आप ड्रीम इलेवन के अंदर चलते हैं, वहां जाके हम लोग अपना टीम क्रिएट कर लेते हैं। सो देखो अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो बीबीएल के इस सीजन में दोनों ही टीमों ने उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है एंड पॉइंट्स टेबल पर बहुत नीचे है, मतलब बॉटम पर है एंड दोनों ही टीमों के प्लेयर्स उतने अच्छे फॉर्म में नजर नहीं आ रहा है। सो ऐसे में कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाला है देख लो। सबसे पहले मैं होबार्ट हेरिकेन से प्लेयर सिलेक्ट करूंगा, सो मैं फिल्टर करके सिलेक्ट कर लेता हूँ। होबार्ट हेरिकेन से विकेट कीपिंग की अगर बात करें, Matthew Wade and Ben McDermott, ये दो ऑप्शन है आपके पास। दोनों का ही परफॉर्मेंस अच्छा है हेड टू हेड में, स्पेशली बेन मैकडर्मोट का परफॉर्मेंस और भी अच्छा है। एंड सिलेक्शन भी देख लो, मैथ्यू वेड का 81 परसेंट सिलेक्शन है एंड 55 परसेंट सिलेक्शन है बेन मैकडोमट का। सो ये आप लोगों के लिए इस मैच में गेम चेंजर हो सकता है, सिलेक्शन भी बहुत ज़्यादा लो है। सो मैं अभी दोनों को अपनी टीम में रखने वाला हूँ, ये दोनों बैट्समैन मेरे टीम में रहेगा होबार्ट की तरफ। आप बैटिंग की अगर बात करें तो Tim David ten percent selection ratio है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगा क्योंकि जो है टिम डेविड बहुत नीचे बैटिंग करने आता है। सो अगर फास्ट इनिंग्स में बैटिंग आता है होबार्ट हेरिकेन उस केस में रख सकते हो, वरना आप लोगों के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। सो इसको ईजिली ड्रॉप कर देना। उसका डब्ल्यू राइट की अगर बात करें एट्टी परसेंट सिलेक्शन ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है रिसेंटली। सो आप लोगों के लिए एक सेव ऑप्शन होने वाला है, बट फिलहाल अभी मेरे टीम में प्लेस नहीं बन पा रहा है, सो इसको भी मैं अभी अपने टीम में नहीं रखूंगा। उसके बाद सी जुएल की अगर बात करें इसका फोर्टी परसेंट सिलेक्शन है, इसने भी डिसेंट परफॉर्मेंस किया है। बैटिंग फर्स्ट में आप लोग सी जुएल को रख सकते हो, वरना इसको भी आप लोग ड्रॉप कर देना क्योंकि ऑलराउंडर में हम लोगों के पास काफ़ी अच्छा अच्छा ऑप्शन है। सो अभी मैं इनको मैं नहीं लेने वाला हूँ। उसके बाद अगर बात करें तो कोरी एंडरसन 27 परसेंट सिलेक्शन है, परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं आया है एंड उतना ज़्यादा बॉलिंग भी नहीं कर रहा है, सो आप लोग ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद क्रिस जॉर्डन 86 परसेंट सिलेक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए एंड इस मैच में बॉलिंग फर्स्ट में वाइस कैप्टनसी का भी अच्छा ऑप्शन होगा क्रिस जॉर्डन। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। अभी मैं क्रिस जॉर्डन को अपने टीम में रखने वाला हूँ। एंड एन चौधरी की अगर बात करें 63 परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, इसी वजह से सिलेक्शन थोड़ा सा हाई हो गया है। अगर होबार्ट हेरिकेन फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करता है तो एन चौधरी आप लोगों के लिए अच्छा ऑप्शन होने वाला है स्पिन में। उसके बाद अभी मैं इसको नहीं लेने वाला हूँ। बॉलर्स की अगर बात करें तो देखो मैं दो बॉलर्स के साथ जाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं नेथन एलिस को अपनी टीम में रखूंगा, 83 परसेंट सिलेक्शन है एंड हेड टू हेड में परफॉर्मेंस अच्छा है। सो अभी ये मेरे टीम में रहेगा। उसके बाद देखो राइली मार्दित की अगर बात करें रिसेंट परफॉर्मेंस उसका उतना अच्छा नहीं है, इसलिए सिलेक्शन बहुत ज़्यादा लो है। एंड पी डॉटली की अगर बात करें thirty three thirty percent selection है इसका। सो दोनों में से किसी एक को लेके जा सकते हो क्योंकि मैं अभी होबार्ट हेरिकेन से सिक्स प्लस लेने वाला हूँ। सो सिंपली मैं अभी ऐसे एक बॉलर्स को लूंगा, राइली मैरदित को मैं अपनी टीम में रखूंगा एंड एक और एक्स्ट्रा बैटर्स को रखने वाला हूँ, सी जुएल को मैं अभी अपनी टीम में रखने वाला हूँ। अगर आप लोग और सेफ जाना चाहते हो तो एम राइट को रख सकते हो, वो भी आप लोगों के लिए अच्छा ऑप्शन होगा। आप मेलबर्न रेनेगेड से अगर बात करें तो देख लो यहाँ से कौन कौन सा प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होगा। विकेट कीपिंग की अगर बात करें क्विंटन डिकॉक देख लो सिलेक्शन फिर भी हाई है बट रिसेंट परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, बट क्वालिटी प्लेयर्स है, कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है। सो मैं क्विंटन डिकॉक को अपनी टीम में रखूंगा। बैटिंग की अगर बात करें शॉन मार्श को मैं अपनी टीम में रखूंगा, इसका भी हेड टू हेड में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। आप लोग चाहो तो जी फ्रेशर को भी रख सकते हो, इसका भी परफॉर्मेंस अच्छा है हेड टू हेड में। उसके बाद अगर बात करें जी कॉक्स एंड एम हार्वी की, सो मेरे टीम में अभी प्लेस नहीं है, सो इनको मैं अभी अपनी टीम में नहीं रखने वाला हूँ। उसके बाद ऑलराउंडर से देख लेते हैं, डब्ल्यू सादरलैंड को मैं अपनी टीम में रखूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है मेरे लिए, सो ये मेरे टीम में रहेगा। उसके बाद बॉलिंग की अगर बात करें देखो Adam Zampa, Kane Richardson, T Rogers and Peter Siddle, ये फोर ऑप्शन है आपके पास। अगर पहले इनिंग्स में बॉलिंग कराता है मेलबर्न रेनेगेड्स की टीम, सो मैं ऐसे दो बॉलर्स को रखने वाला हूँ। अभी भी मैं दो बॉलर्स के साथ ही जाने वाला हूँ। फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग में मैं Kane Richardson and T Rogers को रखूंगा एंड सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग में मैं टी रॉजर्स को ड्रॉप करके एडम जैम्पा को रख लूंगा, बट अभी मैं अपनी टीम में टी रॉजर्स को ही रखने वाला हूँ। सो ये मेरे टीम में रहेगा as a trump card player.
अब कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें तो देखो सबसे पहले सेफ सीबीसी की अगर बात करें इस मैच में आप लोगों के लिए होने वाला है W Sutherland and Chris Jordan, ये दोनों आप लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। बहुत सारे लोग इनको ही अपना कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेके आएंगे स्मॉल लीग में, बट आप लोग थोड़ा सा ये से अलग कर सकते हो। अभी मैं थोड़ा सा डिफरेंट करने वाला हूँ। मैं अभी सिंपली अपनी टीम में डब्ल्यू सादरलैंड को वाइस कैप्टन बनाऊंगा एंड कैप्टन करने वाला हूँ बी मैकडोमोट को। थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूँ, अभी ये मेरा कैप्टन रहेगा। हेड टू हेड में भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, बट बाद में टॉस के अकॉर्डिंग एंड pitch report के अकॉर्डिंग मैं चेंजेस कर सकता हूँ। तो जो फाइनल अपडेट होगा ना वो आप लोगों को टेलीग्राम पर ही मिल जाएगा, इसके लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है। एक और बार मेरी टीम का प्रीव्यू देख लो, इसके अकॉर्डिंग ही आप लोग टीम क्रिएट करना एंड फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही और dream eleven prediction related videos देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।